BACK PROMOTE मुद्दे पर गोरखपुर में गोरखनाथ मंदिर में जो श्री चंद्रमौली यादव जी के द्वारा जनता दरबार में उपस्थित होकर के माननीय मुख्यमंत्री जी तक BACK PROMOTE मुद्दे से उनको अवगत कराने के संदर्भ में ज्ञापन देने, साथ ही माननीय विधायक जी को ज्ञापन देने और डायट पर ज्ञापन देने के संदर्भ में जो एक तरीके से रणनीति बनाई गई थी उसमें क्या कुछ हुआ और आज का कितना सफल हुआ, इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। साथ ही अगली रणनीति क्या है BACK PROMOTE मुद्दे पर डीएलएड के रिप्रेजेंटेटिव्स के द्वारा, इसके बारे में भी डिटेल में समझेंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। श्री चंद्रमौली दुबे जी, जिनके द्वारा इस पूरे कार्यक्रम का आह्वान किया गया था, एक भारी संख्या में अभ्यर्थी वहां पर उपस्थित थे। जिनको अपने भविष्य को लेकर के चिंता थी वह सभी वहां पर उपस्थित थे, लेकिन मंदिर परिसर में जाने से पहले ही उनको रोक दिया गया। हालांकि उन्होंने विशेष रूप से ये टिप्पणी जरूर किया था कि वह कल से ही गोरखनाथ मंदिर परिसर में उपस्थित होकर के ज्ञापन सौंपने संबंधी अधिकारियों को अवगत करा दिए थे और उनकी तरफ से अनुमति भी मिल गई थी कि आप सभी मंदिर पर गेट के बाहर उपस्थित होकर के ज्ञापन सौंप सकते हैं। लेकिन जब आज सुबह वहां पर अभ्यर्थी उपस्थित हुए तो पुलिस प्रशासन के द्वारा उनको रोक दिया गया और बहुत सारे अभ्यर्थियों को वहां पर बगल में ही थाना है वहां पर ले जाकर के बिठा दिया गया और कुछ अभ्यर्थियों को पुलिस की गाड़ी में भर करके उनको हटा दिया गया, भीड़ एक जगह इकट्ठी ना हो पाए इस वजह से। निश्चित तौर पर ये बहुत ही गलत हुआ, क्योंकि अगर आप एक लोकतंत्र में रह रहे हैं तो शासन तक अपनी बात पहुंचाने का आपका पूरा अधिकार है और वहां पर वो सभी छात्र अपने मुद्दों से शासन तक अवगत कराने के लिए उपस्थित थे, जो कि ऐसा नहीं होना चाहिए था। तो यानी कि जो जनता दरबार में उपस्थित होकर के अभ्यर्थी ज्ञापन देने की बात कर रहे थे वहां पर तो वो सफल नहीं हो पाए, लेकिन माननीय विधायक जी तक इन्होंने ज्ञापन पहुंचाने का कार्य किया है। इसके अलावा कुछ डाइट से ये भी खबरें आ रही हैं कि वहां पर ज्ञापन नहीं एक्सेप्ट किया जा रहा है प्रमोट के संदर्भ में। तो ये भी एक बहुत ही दुखद बात है कि जब लोकतंत्र में कोई मुद्दा उठता है तो उसका पूरा अधिकार है, उस जो भी उस मुद्दे से प्रभावित हो रहा है वह संवैधानिक तरीके से अपनी बात रख सकता है। लेकिन यहाँ पर ज्ञापन एक्सेप्ट ना करना बहुत ही निंदनीय है और उन सभी डाइट्स को भी इस पर विचार जरूर करना चाहिए जहाँ एक डाइट अभ्यर्थियों के साथ खड़े होकर के पीएनपी और एससीईआरटी और शासन तक अपनी बात पहुंचाने के लिए तत्परता दिखा रहे हैं, वहीं पर कुछ डाइट्स ऐसे भी हैं जो इन सभी मुद्दों से अभ्यर्थियों को एक तरीके से डीमोटिवेट ही कर रहे हैं। ये सिस्टम इतना हायरार्की टफ क्यों बनाया गया है कि जब पाँच साल बाद कोई मंत्री वोट के लिए आता है तो सीधे जनता से वह इंटरेक्ट हो सकता है, लेकिन वही जनता जब अपने मुद्दों को लेकर के शासन तक जाती है तो इतना कठिन हायरार्की हो चुका है कि अभ्यर्थी अपने मुद्दों को शासन तक सही से रख भी नहीं पा रहा। जो आज का कार्यक्रम था ये सफल हुआ या नहीं, तो मैं इसको आंशिक रूप से सफल मानता हूँ। हालांकि जनता दरबार में आपके ज्ञापन मिले या ना मिले, लेकिन कम से कम जो पहले एक राजनीतिक पार्टी के द्वारा, यूथ कांग्रेस के द्वारा इन सभी अभ्यर्थियों को अपना समर्थन दिया गया था, अब आपके द्वारा भी, जो आप पार्टी है उनके द्वारा भी समर्थन दिया गया है। तो निश्चित तौर पर ये एक काबिल तारीफ है कि बड़े-बड़े जगहों पर आपके मुद्दे उठ रहे हैं और जितना ये मुद्दा हाईलाइट होगा शासन भी दबाव में आएगा इस मुद्दे को जल्द से जल्द निपटाने के लिए। अब बात करते हैं आगे की रणनीति के संदर्भ में डीएलएड के रिप्रेजेंटेटिव्स द्वारा क्या कुछ विचार किया जा रहा है। तो दिनांक 10 अक्टूबर 2020 को इलाहाबाद में बालसन चौराहे पर फिर से एक बार धरना प्रदर्शन का आयोजन किया गया है कि आप वहां पर उपस्थित होकर के इन सभी मुद्दों से शासन को अवगत करा सकते हैं। यहाँ पर मैं विशेष रूप से टिप्पणी कर दूं, संविदा वाला जो अवधारणा उत्तर प्रदेश में लाया गया था उसके लिए जो भारी विरोध प्रदर्शन युवा मंच के द्वारा विरोध दर्ज कराया गया था, उनके अध्यक्ष के द्वारा इस जो कल दिनांक 10 अक्टूबर 2020 को एक विरोध प्रदर्शन दर्ज कराया जाएगा उसका भी समर्थन उन्होंने दिया है। यानी कि एक बड़ी टीम आपके साथ उपस्थित होगी इस मौके पर आपकी लड़ाई लड़ने के लिए। और दूसरा, श्री रजत सिंह जो कि DELED 2017 बैच के रिप्रेजेंटेटिव हैं, उनके द्वारा यह अवगत कराया गया है कि उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा मंत्री श्री सतीश चंद्र द्विवेदी जी से इस बारे में संपर्क करके उनसे एक तरीके से विशाल आह्वान किया गया है कि उनके समक्ष आप सभी उपस्थित होकर के अपना विरोध दर्ज कराएं और अपने मुद्दों को उनके समक्ष रखें, क्योंकि एससीईआरटी और पीएनपी जिस प्रकार से लगातार अभ्यर्थियों के ये कह रही है कि अगर शासनादेश में कुछ बदलाव हो जाता है तो वह उन पर अमल कर देंगे, यानी कि उनकी तरफ से पूरी तैयारी है कि अगर शासन उनको आदेश दे देता है बैक से संबंधित अभ्यर्थियों को प्रमोट करने के संदर्भ में तो उनके आदेश का ही पालन किया जाएगा। तो निश्चित तौर पर जो रिप्रेजेंटेटिव हैं उनके द्वारा यही सुझाव दिया गया सभी DELED 2018 बैच जो भी सब्जेक्ट बैक से रिलेटेड है कि आप सभी बेसिक शिक्षा मंत्री के समक्ष ही अपना विरोध दर्ज कराइए, क्योंकि उन्हीं के आदेश के आधार पर ही कुछ होगा, क्योंकि यह उन्हीं का विभाग है और उन्हीं के आदेशों का ही पालन करेंगे ये अधिकारी। और अगर उनकी आदेश प्राप्त हो जाते हैं तो आप सभी को बेझिझक प्रमोट कर दिया जाएगा पीएनपी और एससीईआरटी के द्वारा। तो उन्होंने भी एक आह्वान किया है कि बेसिक शिक्षा मंत्री जी के समक्ष उपस्थित होकर के आप सभी ज्ञापन सौंपें और अपने मुद्दों को उन तक पहुंचाएं कि किस प्रकार से आपका हित प्रभावित हो रहा है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।